Good morning to all. I am Namrata Sharma, your computer teacher. Today I am going to start a new chapter, chapter 8, Logo Commands. Logo is easy and simple programming language used to teach students and children how to program. Logo एक इजी और सिंपल लैंग्वेज है जो कि बच्चों को सिखाई जाती है कि कैसे प्रोग्राम बनाया जाता है। बच्चों, आप अभी तक लोगों के बारे में बहुत कुछ पढ़ चुके हैं, क्योंकि ये हमारा लास्ट चैप्टर है, इसलिए मैं चाह मैं चाहती हूँ कि आपको मैं स्टार्टिंग से आ, लोगों के बारे में एक बार फिर से बताऊँ कि कैसे इसको स्टार्ट किया जाता है, कैसे कौन कौन सी इसमें कमांड होती है, कंट्रोल बॉक्स होता है, ये सारा आज में हम एक बार और रिवाइज करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. लोगो एक ट्रायंगल शेप है जिसका कि यूज़ हम यूज़ शेप बनाने में कर सकते हैं, टेक्स्ट टाइप करने में कर सकते हैं और arithmetic calculation like addition and subtraction के लिए भी कर सकते हैं। लोगो एक simple easy and fun language है। It helps to get a good understanding of the basic of computer language. It also help understand basic of uh, geometry like angles and graphics. बच्चों, वैसे तो लोगों के बहुत सारे वर्जन्स हैं, लेकिन जो मोस्ट ऑफ पॉपुलर वर्जन्स हैं वो हैं UCB logo and MCW logo. बच्चों, आप लोगों को सर्च भी कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और जब आप डाउनलोड करेंगे तो इसके आइकन पर सर्च कर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगी। ये टू पार्ट्स में डिवाइड होती है। ऊपर वाली स्क्रीन को बोलते हैं ग्राफिक स्क्रीन और नीचे होती है कमांड विंडो। ग्राफिक स्क्रीन पे टर्टल होता है सेंटर में, जिसको कि आप यूज़ कर सकते हैं शेप्स के लिए और टेक्स्ट के लिए या जैसा आप चाहें। सबसे पहले ऊपर, सबसे ऊपर जो पट्टी चल रही है उसको कहते हैं टाइटल बार, जिसमें एम एस डब्ल्यू आइकन है, इधर मिनिमाइज बटन है, मैक्सिमाइज बटन है और क्लोज बटन होते हैं। फिर आता है मेनू बार। मेनू बार में फाइल है, आप इसको क्लिक करेंगे, एक लिस्ट ड्रॉप डाउन हो जाएगी जिसमें कि बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। फिर हम बिटमैप को क्लिक करेंगे, उसमें भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, जैसा आप चाहें आप उसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम सेट को क्लिक करेंगे, इसमें भी एक लिस्ट आएगी और आपको जो भी यूज़ करना है वो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। फिर हम जूम को क्लिक करेंगे, जूम में इन और आउट और नॉर्मल ऑप्शन है, इसमें आपकी ड्राइंग बड़ी हो जाएगी और एक हेल्प बॉक्स भी होता है जिसकी हेल्प से आप अपनी ड्राइंग को सेट कर सकते हैं।
अब ये आप जो देख रहे हैं ये टर्टल है, इसके ऊपर के हिस्से को हेड बोला जाता है और नीचे वाले हिस्से को टेल बोला जाता है। कमांड विंडो, ये पूरी जो आप देख रहे हैं ये है बच्चों कमांड विंडो, जहाँ से हम अपने टर्टल को कमांड देते हैं और वो हमारे कमांड के अकॉर्डिंग वर्क करता है। जैसा हम उसको कमांड देते हैं वो वैसे ही वर्क करता है। अब ये जो बीच में आप पट्टी देख रहे हैं इसको बोलते हैं टाइटल बार। इसमें M S W logo icon है, इधर मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज बटन है। अब ये है कमांड बॉक्स, जहाँ पर हम टाइप करते हैं। जो भी हमको कमांड देनी होती है या जो भी हमें टेक्स्ट टाइप करना है वो हम यहाँ पर टाइप करते हैं, इसको कमांड बॉक्स बोलते हैं। अब आता है इनपुट बॉक्स, जो कि सबसे नीचे वाली पट्टी है, इसको बोलते हैं इनपुट बॉक्स। अब आता है कंट्रोल बटन्स। ये जो आप देख रहे हैं ये पूरा कंट्रोल बटन है, इससे आप अपनी ड्राइंग को या अपने टेक्स्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले होता है halt button to stop the action of turtle. फिर आता है trace button, turn debugging on और off, pause to stop the action of turtle temporarily, status, status display hide the status window, stop to turn off on single stop और reset button, to display hide the status button window, reset to erase everything on the screen and to bring the turtle back to home position. आपने जो भी कुछ बनाया है आपको अगर उसको दोबारा मिटा के मिटाना है तो आप रीसेट बटन को यूज़ करेंगे और आपका टर्टल फिर से उसी पोजीशन में आ जाएगा। ये है एक्सक्यूट बटन और ये है एडल बटन। ये सारे होते हैं कंट्रोल बटन्स। बच्चों ये है टर्टल और ये जहाँ पर है ये होती है उसकी होम पोजीशन यानी सेंटर में। टर्टल एकदम सेंटर में होता है और ये, ये उसका ग्राफ है। जब हमें ग्राफ बनाना होता है तो हम ऐसे ही यूज़ करते हैं इसको, और ये 250 के कोण बनाता है।
अब टर्टल को आप अगर अप साइड में ले जाएँगे तो ये नीचे की साइड से आ जाएगा और अगर आप लेफ़्ट से ले जाएँगे तो ये राइट से आ जाएगा। अगर आप नीचे से लेकर आते हैं तो ये ऊपर से आ जाएगा। ये है टर्टल।
करके दूसरी दिशा से वापस आ जाता है। कि टर्टल डायरेक्शन
टर्टल को अलग अलग कमांड देकर उसकी पोजीशन को चेंज किया जाता है।
हम डायरेक्शन कमांड जल्दी कमांड से चेंज कर सकते हैं। जल्दी से टर्टल
जैसा आपको उसको ग्राफ चाहिए, जैसा उसमें स्पेस शेप चाहिए, वो आप कमांड देके उसको यूज़ कर सकते हैं।
अलग अलग कमांड से बाहर निकलने के लिए करने के लिए
अगर हमें टर्टल से लोगों से बाहर आना है तो हम कमांड बॉक्स में बाय लिखेंगे और एग्जीक्यूट पर क्लिक करेंगे या हम फाइल में एग्जिट पर जाके क्लिक करेंगे और हम लोगों से
एग्जिट पर अगर हम टर्टल विंडो से बाहर
बाहर आ जाएँगे।
तो हम लोगों से बाहर निकल सकते हैं। तो अब बारी आती है।
तो बच्चों, ये था हमारा लोगों को स्टार्ट करने से लेके उसमें एग्ज़िट तक का सारा तरीका। अब आप इस वीडियो को अच्छे से देखें और वर्कशीट को कंप्लीट करें। Have a good day students.